Hello students, welcome to this channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे टॉपिक अल्कोहल्स। देखो आपका जो HTET में आता है अल्कोहल, फिनोल एंड ईथर्स, तो ये वाला टॉपिक आप जो भी पीजीटी एग्जाम के लिए प्रेपरेशन कर रहे हो जिसमें केमिस्ट्री सब्जेक्ट है उसके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। आपको पता है HTET PGT chemistry में काफ़ी कम टाइम बचा है, तो अराउंड अपने thirty two thirty five days बचे, जिसमें आपको HTET PGT का एग्ज़ाम क्या करना है, क्लियर करना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, ज़्यादा लेंथी लेक्चर्स को नहीं समझना, ठीक है ना। आपने सिंपल ये शॉर्ट में सभी चीज़ों को समझना है और मैक्सिमम क्वेश्चन प्रैक्टिस को करना है, ठीक है ना। तो देखो जैसे हमारा टॉपिक है अल्कोहल, फिनोल एंड ईथर्स, तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे कंप्लीट अपना टॉपिक अल्कोहल्स। तो अल्कोहल से किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। जिन स्टूडेंट्स ने ये टॉपिक पहले पढ़ रखा है उनकी कंप्लीट रिवीजन हो जाएगी, और जिन्होंने नहीं पढ़ा उनको ये सारा टॉपिक क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। जैसे आपको पता है टोटल हमारा सिक्सटी मार्क्स का जो केमिस्ट्री का पोर्शन आता है, सिक्सटी मार्क्स का हमारा क्या आता है, केमिस्ट्री का पोर्शन आता है। या अगर हम एक मंथ, ठीक है, डेडिकेटेडली प्रेपरेशन करते हैं तो हम फिफ्टी फाइव प्लस टारगेट कर सकते हैं, ठीक है, फिफ्टी फाइव प्लस टारगेट कर सकते हैं। बस आपने क्या करना है, अब से डेली थर्टी डेज़, ठीक है, जो भी आपके तीस दिन बचे हैं इसमें रेगुलर, ठीक है, रेगुलर पढ़ना है चार से पाँच घंटे मिनिमम। ये मैक्सिमम आप सात आठ घंटे पढ़ सकते हो, बट चार से पाँच घंटे आपने एक मंथ बिल्कुल डेडिकेटली पढ़ना है। तो देखो अल्कोहल टॉपिक हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि इस लेक्चर में आपको बहुत ही ज़्यादा क्या होगा, टाइम वेस्टेज होगा। देखो बिल्कुल प्रोडक्टिव सेशन होने वाला है जिसके अंदर हम अल्कोहल्स को कंप्लीटली क्या कर लेंगे, स्टडी कर लेंगे। इस वक्त हमारा टाइम इंपॉर्टेंट है, इसलिए हमने चीज़ों को शॉर्ट के अंदर समझ कर चलना है। तो देखो अल्कोहल्स क्या होते हैं हमारे पास, जैसे हमारे पास अल्केन होते हैं, जैसे ये मेरे पास इथेन है, अगर मैं इसमें से एक हाइड्रोजन हटा दूं और ओ एच ग्रुप को लगा दूं तो ये हमारे पास बन जाता है अल्कोहल फंक्शनल ग्रुप। ये क्या होते हैं हमारे पास, अल्कोहल्स होते हैं। मतलब जब भी आर ओ एच लगा हो इनको हम बोलेंगे अल्कोहल। अगर बेंजीन रिंग के साथ ओ एच लगा हो तो इसको हम बोलते हैं फिनोल। अब अगर अल्कोहल में ओ एच का एच हटा के हम कोई अल्काइल ग्रुप लगा दें तो इसको हम बोलते हैं ईथर। ईथर हमारे पास दो तरह के होते हैं, एक होते हैं हमारे पास सिमेट्रिकल ईथर्स और दूसरे होते हैं हमारे पास अनसिमेट्रिकल ईथर्स। सिमेट्रिकल ईथर्स का क्या मतलब होता है, जैसे दोनों जो आर पार्ट हैं वो अगर सेम होंगे तो उसको हम बोलेंगे सिमेट्रिकल ईथर्स। अगर दोनों आर पार्ट क्या है हमारे डिफरेंट हैं तो उनको हम बोलेंगे unsymmetrical ethers. For example C H three O C H three, तो ये दोनों आर पार्ट, यहाँ पे भी मिथाइल यहाँ पे भी मिथाइल, तो ये हमारे पास सिमेट्रिकल ईथर हो गया। For example C H three O C H two C H three, तो ये हमारे पास एग्जाम्पल हो गया अनसिमेट्रिकल ईथर्स का, बिकॉज एक साइड सी एच थ्री लगा है और दूसरी तरफ इथाइल लगा है। तो ये हमारे पास बेसिक जो हमारी यूनिट है अल्कोहल, फिनोल्स एंड ईथर्स, उनका मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया है। तो इस वीडियो के अंदर हम अल्कोहल्स वाला जो टॉपिक है वो कंप्लीट करेंगे। तो देखो अल्कोहल्स में क्या होता है हमारे पास, जब इनकी हम नेमिंग करते हैं, ठीक है, आई यू पी ए सी नेमिंग होती है, तो आई यू पी ए सी नेमिंग के अंदर हम अल्कोहल्स के लिए एंड पे क्या यूज़ करते हैं, ओल वर्ड को यूज़ करते हैं। तो जैसे देखो हमारे पास C H three O H है, एक कार्बन है तो यूज़ करेंगे मीथेन, ये मीथेन और ओ एच के लिए हम यूज़ करेंगे ओल, बट ई के बाद ओ नहीं आता तो ई को हम हटा देते हैं, तो इसका नाम बन जाएगा methanol. Similarly C H three C H two O H, इसको हम क्या बोलेंगे, इथेनॉल बोलेंगे आई यू पी ए सी में। अगर हमारे पास कुछ इस तरह का कंपाउंड आ जाए तो यहाँ पे जो हर पॉइंट होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, कार्बन को रिप्रेजेंट करता है। यहाँ पे हर एक पॉइंट किसको रिप्रेजेंट करता है, कार्बन को रिप्रेजेंट करता है। तो इसकी नंबरिंग कर लेंगे one two three four five. Number ऐसे करना है कि ओ एच को मिनिमम नंबर मिल जाए, तो इसका नाम हो जाएगा, पाँच कार्बन के लिए यूज़ करेंगे पेंटेन, और थ्री नंबर पोजीशन पे क्या है, ओल है, तो इसका नाम हो जाएगा पेंटेन थ्री ओल। उसके बाद देखो हमारे पास कुछ कॉमन नेम्स होते हैं। एक कॉमन नेम, एक कॉमन नेम में हमने कौन कौन से याद करने हैं। देखो जैसे ये मिथा मिथानॉल है, ये इसका आई यू पी ए सी हो गया। अगर इसका कॉमन लिखना होता मुझे तो इसका कॉमन नेम होता है मिथाइल अल्कोहल। इसका नाम क्या होता है कॉमन नेम में, मिथाइल अल्कोहल। अगर इसका मुझे कॉमन नेम लिखना है तो इसका नाम होता है इथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल। तो इस तरह से हम कॉमन नेम भी आइडिया रख सकते हैं, बट कुछ स्पेशल कॉमन नेम्स होते हैं, ठीक है, जो आपको ध्यान रखने हैं। ये स्पेशल में कौन सा होता है, जैसे पहले कुछ इस टाइप का अल्कोहल होता है, अगर इसका नाम करें हम तो तीन कार्बन की हमारे पास चेन है, वन टू थ्री, तो इसका आई यू पी ए सी नेम तो आ जाएगा प्रोपेन टू ऑल, ठीक है, प्रोपेन टू ऑल क्या आ जाएगा इसका आई यू पी ए सी नेमिंग आ जाएगा। बट इसका कॉमन नेम जो होता है, एक कॉमन नेम होता है इसका ये जब एक कार्बन के ऊपर दो मिथाइल ग्रुप्स अटैच होते हैं तब हम वर्ड यूज़ करते हैं आइसो। ये तब कौन सा वर्ड यूज़ करते हैं, आइसो वर्ड यूज़ करते हैं, बिकॉज एक कार्बन के ऊपर दो मिथाइल्स हैं, टोटल तीन कार्बन हो गए ना, तो इसका नाम होता है आइसो। तीन कार्बन के लिए प्रोपाइल अल्कोहल, तो इसका नाम हो जाएगा हमारे पास आइसोप्रोपाइल अल्कोहल। कभी आपको क्वेश्चन में आइसोप्रोपाइल अल्कोहल लिखा मिल जाए तो आपने कंफ्यूज नहीं होना। उसके बाद देखो आप रूल लिख लेना, आइसो वर्ड कब यूज़ करते हैं, जब एक कार्बन के ऊपर दो मिथाइल ग्रुप्स आ जाए। इस पॉइंट को आप नोट कर लेना। उसके बाद देखो जैसे हमारे पास एक कॉमन नेम होता है इसका C H three C H, यहाँ पे O H, C H two C H three. अब जो इसका नाम होगा, देखो आई यू पी ए सी में क्या हो जाएगा इसका नाम, one two three four butane two ol, ठीक है, ये नाम हो जाएगा इसका आई यू पी ए सी के अंदर। बट कॉमन नेमिंग के अंदर हम इसका नाम यूज़ कर लेंगे बिकॉज इस वाले कार्बन के ऊपर एक मिथाइल ग्रुप है और एक इथाइल ग्रुप है, तो हम आइसो तो यूज़ नहीं कर सकते। आइसो को भी यूज़ करते थे हम जब दोनों क्या होते हैं मिथाइल। तो अब हम इसका नाम जो करेंगे, इसकी डिग्री क्या है, टू डिग्री का ना, मैं डिग्री कैसे देखते हैं वो बता देता हूँ। डिग्री ऑफ अल्कोहल्स को, डिग्री ऑफ अल्कोहल्स, देखो अल्कोहल्स हमारे पास तीन टाइप के होते हैं, एक होता है वन डिग्री अल्कोहल, एक होता है हमारे पास टू डिग्री अल्कोहल और एक होता है हमारे पास थ्री डिग्री अल्कोहल। वन डिग्री को हम प्राइमरी, टू डिग्री को सेकेंडरी और थ्री डिग्री को हम टर्शरी बोल देते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं कुछ एग्जाम्पल ड्रॉ कर रहा हूँ, वहाँ से हम सीख लेंगे ये कॉन्सेप्ट। जैसे मैंने कुछ अल्कोहल्स को ड्रॉ किया, तो यहाँ पे आपने क्या चेक करना है, ओ एच के साथ जो कार्बन अटैच है, ओ एच के साथ जो कार्बन अटैच है, ये वाला कार्बन, ये वाला कार्बन और ये वाला कार्बन, ये कार्बन फर्दर कितने कार्बन से अटैच है, ये कार्बन फर्दर एक कार्बन से अटैच है तो ये वन डिग्री हो जाएगा, ये कार्बन दो कार्बन से अटैच है तो टू डिग्री हो जाएगा, ये वाला कार्बन तीन कार्बन से अटैच है तो ये हमारे पास हो जाएगा थ्री डिग्री अल्कोहल। अब one degree, two degree, three degree alcohol को डिस्टिंग्विश करने के लिए हमारे पास दो टेस्ट होते हैं, ठीक है, टू टेस्ट जो आपके एग्जाम में रिपीटेडली पूछे जाते हैं। अब ये टेस्ट कौन-कौन से हैं हमारे पास, एक आपको पता होना चाहिए लुकास टेस्ट, लुकास टेस्ट और एक आपको पता होना चाहिए विक्टर मेयर टेस्ट। दोनों का हम आइडिया ले लेते हैं। विक्टर मेयर टेस्ट, तो पहले तो आपको पता होना चाहिए लुकास टेस्ट और विक्टर मेयर टेस्ट किसके लिए यूज़ करते हैं हम। हम यूज़ करते हैं to distinguish between one degree, two degree and three degree alcohols, ठीक है, इनके अंदर डिस्टिंग्विश करने के लिए। सपोज करो आपकी एक सोल्यूशन है, उसके अंदर प्रेजेंट है अल्कोहल, आपको नहीं पता ये वन डिग्री है, टू डिग्री है या थ्री डिग्री। तो अगर आपने तीनों को डिस्टिंग्विश करना है कि वन डिग्री है, टू डिग्री है या थ्री डिग्री, तो उसके लिए हम लुकास टेस्ट या विक्टर मेयर टेस्ट को क्या करेंगे, यूज़ कर सकते हैं। चलो पहले लुकास टेस्ट को समझा ही देता हूँ, लुकास और विक्टर मेयर को। देखो लुकास टेस्ट में क्या होता है, लुकास टेस्ट में हमारे पास एक लुकास रिएजेंट होता है। जो लुकास रिएजेंट होता है वो क्या होता है हमारे पास, एनहाइड्रस, या हम लिख लें concentrated H C L plus anhydrous Z N C L two, इसको हम क्या बोलते हैं, लुकास रिएजेंट बोलते हैं। अब हमारे पास क्या है, सपोज करो ये एक वन डिग्री अल्कोहल है, ये एक टू डिग्री अल्कोहल है हमारे पास, और ये एक थ्री डिग्री अल्कोहल है, ठीक है। I hope आप लोगों को बॉन्ड लाइन नोटेशन आती होगी। देखो यहाँ पे क्या होता है, जो हर एक पॉइंट होता है कार्बन, ये कार्बन फर्दर एक कार्बन से अटैच है, ये वाला कार्बन फर्दर दो कार्बन से अटैच है, ये वाला कार्बन फर्दर तीन कार्बन से अटैच है। तो ये मेरे पास हो गया वन डिग्री, ये हो गया टू डिग्री और ये हो गया थ्री डिग्री। जब इसकी रिएक्शन हम किससे करवाते हैं, लुकास रिएजेंट से करवाते हैं। जब इनकी रिएक्शन हम किससे करवाते हैं, लुकास रिएजेंट से करवाते हैं। तो लुकास रिएजेंट क्या है, concentrated H C L plus Z N C L two. तो हमारे पास क्या होता है, ओ एच हटता है, सी एल लगता है, मतलब अल्काइल हैलाइड का फॉर्मेशन हो जाता है। हमारे पास अल्काइल हैलाइड का क्या हो जाता है, फॉर्मेशन हो जाता है। अब जो अल्काइल हैलाइड बनता है हमारे पास, इसकी क्या होती है, टर्बिडिटी होती है। टर्बिडिटी का क्या मतलब है, सोल्यूशन के अंदर क्लाउडीनेस आ जाता है। ये जब ये रिएक्शन होती है सोल्यूशन के अंदर क्लाउडीनेस आ जाता है। अगर जो टर्बिडिटी है इमीडिएटली आ गई, टर्बिडिटी जैसी ही हमने थ्री डिग्री अल्कोहल में लुकास रिएजेंट डाला, टर्बिडिटी आ गई इमीडिएटली, मतलब विद इन सेकेंड्स आ गई, तो हम बोलेंगे हमारा कौन सा अल्कोहल प्रेजेंट है, थ्री डिग्री अल्कोहल प्रेजेंट है। अगर टर्बिडिटी पाँच से दस मिनट के बाद आई तो हमें आइडिया हो जाएगा टू डिग्री अल्कोहल प्रेजेंट है। अगर टर्बिडिटी या तो नहीं आई, अगर आई भी आफ्टर थर्टी मिनट्स, ये तीस मिनट के बाद आती है, तो हम समझेंगे कि वन डिग्री अल्कोहल क्या है, प्रेजेंट है। तो ये होता है हमारे पास लुकास टेस्ट। तो इसमें हम अल्कोहल्स को डिस्टिंग्विश कर पा रहे हैं on the basis of time of turbidity. तो हम one degree, two degree and three degree alcohols को डिस्टिंग्विश कर पा रहे हैं इसके बेसिस के ऊपर, on the basis of time of turbidity. तो इसी टेस्ट को हम बोलते हैं क्या, लुकास टेस्ट। तो इस टेस्ट में याद रखना आप पॉइंट कि सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन से होता है, थ्री डिग्री। रिएक्टिविटी किसकी होती है, या फास्ट रिएक्शन बोल सकते हैं, फास्ट रिएक्शन थ्री डिग्री वाले सबसे ज़्यादा शो करते हैं, फिर टू डिग्री और फिर हमारे पास वन डिग्री अल्कोहल्स क्या करते हैं, शो करते हैं।
नेक्स्ट देखो स्टूडेंट्स, हम डिस्कस करते हैं अबाउट विक्टर मेयर टेस्ट। ठीक है, विक्टर मेयर टेस्ट भी बहुत ईजी है। ये विक्टर मेयर टेस्ट को मैं बोलता हूँ आरबीसी टेस्ट। ये इसको हम क्या बोलते हैं प्यार से, आरबीसी टेस्ट बोलते हैं। ये आरबीसी टेस्ट क्यों बोलते हैं अभी आपको क्लियर होगा। मेरे पास तीन अल्कोहल है, एक है वन डिग्री अल्कोहल, एक है मेरे पास टू डिग्री अल्कोहल और एक है मेरे पास थ्री डिग्री अल्कोहल। अब इसकी जो रिएक्शन है वो विक्टर मेयर रिएजेंट के साथ करवाते हैं। या विक्टर मेयर जो रिएजेंट होता है वो काफ़ी सारे सीक्वेंस ऑफ रिएजेंट्स होता है जिनको डिटेल में पढ़ना है, मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, बट डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ये क्वेश्चन आपका ऐसे ही हो जाएगा। तो जो हमारे पास वन डिग्री अल्कोहल है, टू डिग्री अल्कोहल है और थ्री डिग्री अल्कोहल है, इनके अंदर हमने क्या डाला, विक्टर मेयर रिएजेंट को डाला। तो उससे होगा क्या, जो हमारे पास प्राइमरी अल्कोहल है वो आरबीसी, ठीक है, आरबीसी से क्या याद रखना है आपको, रेड ब्लड सेल, नहीं ऐसे नहीं याद करना, आर से मतलब रेड, बी से मतलब ब्लू और सी से मतलब कलरलेस सोल्यूशन। मतलब जब हमने रिएक्शन करवाई प्राइमरी की तो हमें जो फाइनली कलर मिला वो रेड कलर मिला, ये रेड कलर का सोल्यूशन ऑब्टेन हुआ। टू डिग्री के साथ ब्लू कलर का सोल्यूशन ऑब्टेन हुआ और थ्री डिग्री के साथ हमारे पास कलरलेस सोल्यूशन ऑब्टेन हुआ। तो इस तरह से हम क्या कर पाएंगे, डिस्टिंग्विश कर पाएंगे between one degree, two degree and three degree alcohols. तो ये हमारे पास सिंपल सा होता है विक्टर मेयर टेस्ट। तो अभी तक हमने दो इम्पॉर्टेंट टॉपिक लुकास टेस्ट और विक्टर मेयर टेस्ट को क्या कर लिया है, कवर कर लिया है। उसके बाद देखो जो बेसिक्स मैं आपको बता रहा था कि हम आइसो वर्ड कब यूज़ करते हैं, ठीक है ना, ये सब आपको मैं बेसिक करवा देता हूँ, एक काम आ जाता है हमारे पास, ठीक है। जैसे हम कभी-कभी आइसो वर्ड यूज़ कर लेते हैं, कभी-कभी हम नियो वर्ड यूज़ कर लेते हैं, कभी-कभी हम एन वर्ड यूज़ कर लेते हैं, कभी-कभी हम सेकेंडरी वर्ड यूज़ कर लेते हैं, कभी-कभी हम टर्शरी वर्ड यूज़ कर लेते हैं, कभी-कभी हम जेम वर्ड यूज़ कर लेते हैं, कभी हम विसिनल वर्ड यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो जेमिनल, विसिनल, ठीक है, सारे बेसिक्स क्लियर कर दूंगा अभी, ठीक है। आप लोग को, ठीक है, बुक्स पढ़ते हो तब आपको पता ही नहीं होता आइसो वर्ड कब यूज़ करते हैं, ये नियो वर्ड कब यूज़ करते हैं, तो एक ही पॉइंट में सारे आपके डाउट्स कवर कर दूंगा मैं। तो देखो हमारे पास, मैं ऐसे एक कार्बन चेन बना लेता हूँ, ठीक है। अब देखो अगर मेरे पास इस कार्बन चेन में एक कार्बन के ऊपर, एक कार्बन के ऊपर दो मिथाइल ग्रुप्स अटैच है, जब भी एक कार्बन के ऊपर दो मिथाइल ग्रुप्स अटैच होते हैं इसको हम बोलते हैं आइसो ग्रुप। इसको हम क्या बोलेंगे, आइसो ग्रुप बोलेंगे।
इसको हम क्या बोलेंगे? आइसो ग्रुप। आई थिंक पहला पॉइंट क्लियर है, एक कार्बन के ऊपर दो मिथाइल ग्रुप। उसके बाद देखो अगर मेरे पास एक कार्बन है उसके ऊपर दो डिफरेंट ग्रुप है, एक मिथाइल अटैच है और एक इथाइल अटैच है, तो अब इसको हम क्या बोलेंगे? देखो अब इसको आइसो तो नहीं बोल सकते, एक कार्बन के ऊपर एक मिथाइल अटैच है और एक इथाइल अटैच है। अब इसको हम बोलते हैं, बिकॉज इसकी डिग्री क्या है, टू डिग्री है, इसकी डिग्री क्या है हमारे पास, टू डिग्री है। कार्बन कितने कार्बन से अटैच है इस, इस, इस वाले पार्ट में, दो कार्बन से अटैच है, तो इसको हम बोलेंगे टू डिग्री। टू से क्या मतलब हो गया, सेकेंडरी। और टोटल कार्बन कितने, वन टू थ्री फोर, तो इसको हम बोलते हैं सेकेंडरी ब्यूटाइल ग्रुप। इसको हम क्या बोलते हैं, सेकेंडरी ब्यूटाइल ग्रुप। चलो आई थिंक सभी को क्लियर हुआ होगा। उसके बाद देखो अगर मेरे पास एक कार्बन है जो सब्स्टिट्यूएंट के तौर पे एक्ट कर रहा है, उसके ऊपर तीन मिथाइल ग्रुप अटैच है, एक कार्बन के ऊपर तीन मिथाइल अटैच है, तो अब इसकी डिग्री क्या होगी हमारे पास, इसकी डिग्री एक कार्बन, ठीक है, तीन मिथाइल से अटैच है जो सब्स्टिट्यूएंट में, तो इसकी डिग्री होगी हमारे पास थ्री डिग्री। इसकी डिग्री क्या होगी हमारे पास, थ्री डिग्री। और टोटल कार्बन कितने हैं, चार हैं सब्स्टिट्यूएंट में, ठीक है ना, तो इसको हम बोलते हैं टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप। इसको हम क्या बोलेंगे, tertiary butyl group. I think ये वाला पॉइंट भी क्लियर होगा आपको। अब देखो नेक्स्ट मेरे पास एक कार्बन है और नेक्स्ट वाले कार्बन पे क्या है, तीन मिथाइल ग्रुप से अटैच है। देखो जो दोनों में डिफरेंस है, यहाँ पे कार्बन के ऊपर डायरेक्टली तीन मिथाइल थे, यहाँ पे एक सी एच टू बीच में आ गया। अब देखो इस ग्रुप को हम क्या बोलते हैं, इस वाले ग्रुप को, इसमें टोटल कार्बन कितने, पाँच हैं। अब एक सी एच टू फिर कार्बन के ऊपर तीन मिथाइल, इसको हम बोलते हैं नियो ग्रुप। तो इसका कॉमन नेम होता है नियोपेंटाइल। इसका कॉमन नेम क्या होता है हमारे पास, नियोपेंटाइल होता है। तो कौन कौन से कवर कर चुका हूँ, आइसो, नियो, ठीक है। एन कब यूज़ करते हैं, जैसे ये मेरे पास पाँच कार्बन की चेन है, one two three four five, तो इसको हम बोलेंगे एन पेंटेन। अगर मेरे पास छः कार्बन की चेन है, one two three four five six, तो इसको हम बोलेंगे एन हेक्सीन। तो जब भी कोई स्ट्रेट चेन होती है तो उसके लिए हम एन पेंटेन या एन हेक्सीन का यूज़ कर लेते हैं। चलो एन भी क्लियर कर दिया, सेकेंडरी भी मैंने आपको क्लियर कर दिया, टर्शरी भी मैंने आपको क्लियर कर दिया। उसके बाद देखो अगर एक कार्बन के ऊपर, सिर्फ एक कार्बन के ऊपर ही दो ओ एच प्रेजेंट हो तो इसको हम बोलते हैं जेम डायोल, ठीक है, इसको हम बोल सकते हैं जेमिनल डायोल्स। इसको हम क्या बोल सकते हैं, जेमिनल डायोल्स। सिमिलरली अगर एक कार्बन के ऊपर दो क्लोरीन अटैच हैं तो इसको हम बोलेंगे जेम डाइक्लोराइड। इसको हम क्या बोलेंगे, जेम डाइक्लोराइड। तो ये वाले बेसिक्स भी हमारे क्लियर हो गए। उसके बाद देखो अगर दो कार्बन है एडजेसेंट पोजीशन पे और एडजेसेंटली ओ एच अटैच है तो इसको हम बोलते हैं विसिनल डायोल्स। इसको हम क्या बोलते हैं, विसिनल डायोल्स। अगर दो क्लोरीन अटैच हैं तो इसको हम बोलेंगे विसिनल डाइक्लोराइड। तो ये वाली बेसिक टर्म्स होती हैं जो हम रिपीटेडली केमिस्ट्री में यूज़ करते हैं, जिनका मतलब आप लोग को पता चल गया होगा कि आइसो वर्ड कब यूज़ करना है, नियो कब यूज़ करना है, एन कब यूज़ करना है, सेकेंडरी कब, टर्शरी, जेमिनल एंड विसिनल। तो देखो अब कॉन्सेप्ट समझ लिया है। तो एक कार्बन के ऊपर एक मिथाइल और एक इथाइल, तो इस अल्कोहल की डिग्री क्या है, टू डिग्री है। ये कौन सी डिग्री है, टू डिग्री का। तो उसको हम बोलेंगे सेकेंडरी ब्यूटाइल अल्कोहल। तो इसका कॉमन नेम क्या हो जाएगा, सेकेंडरी ब्यूटाइल अल्कोहल। पेपर में आपको लिखा आएगा सेकेंडरी ब्यूटाइल अल्कोहल की रिएक्शन इससे करवा दी, तो अगर आपको सेकेंडरी ब्यूटाइल नहीं बनाना आएगा तो क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। नेक्स्ट देखो हमारे पास नेमिंग के अंदर ही एक दो एग्जाम्पल और डिस्कस करते हैं, जैसे ये वाला। तो यहाँ पे मैंने अटैच कर दिया ओ एच, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, वन टू थ्री, ठीक है, टू पे मिथाइल है, मैक्सिमम कार्बन एटम चार है प्रोपेन, और टू पे ओल है, ठीक है, ये हो जाएगा। बट इसकी डिग्री क्या है, इस कार्बन की डिग्री थ्री डिग्री है अल्कोहल की, तो इसको हम बोलेंगे टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे हम, tertiary butyl alcohol. I think ये वाला पॉइंट भी आपको क्लियर हो चुका होगा। उसके बाद देखो ये वाला पॉइंट समझ लो एक बार, ठीक है, इसका नाम क्या हो जाएगा, देखो इसमें एक कार्बन के ऊपर दो मिथाइल है, इसको हम बोलेंगे आइसो ब्यूटाइल, टोटल चार कार्बन है अल्कोहल। ये आईयूपीएसी नेमिंग आपको ऑलरेडी आती है। तो ये वाले आपको कुछ नाम याद करने थे। उसके बाद C H two O H, C H two O H, इसको हम बोलते हैं इथाइलिन ग्लाइकोल, इथाइलिन ग्लाइकोल। और एक होता है हमारे पास C H two O H, C H O H, C H two O H. तो इसका जो नाम होता है हमारे पास डेट is glycerol, ठीक है, ग्लाइसरोल। तो बस ये वाले आपको कुछ जो नेम्स थी उनका आइडिया होना चाहिए था। इसके बाद देखो हमारे पास हमने नेमिंग वाला पार्ट कवर कर लिया, हमने नेमिंग वाला पार्ट कवर कर लिया। उसके बाद हमने कवर कर लिया लुकास टेस्ट को कवर कर लिया, और एक हमने कवर कर लिया अपना विक्टरमेयर टेस्ट। नेक्स्ट देखो हमारे पास अल्कोहल्स की कुछ रिएक्शंस होती हैं, ठीक है, रिएक्शंस ऑफ अल्कोहल। ये रिएक्शंस ऑफ अल्कोहल में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट है वो हम डिस्कस कर लेते हैं।
पहली बात एक सीक्वेंस याद करनी है आपको, जो अल्कोहल्स होते हैं जब इनका हम ऑक्सीडेशन करते हैं, कैसे समझ लो मेरे पास कोई अल्कोहल है, जब हम इसका ऑक्सीडेशन करते हैं तो सेम कार्बन एटम का हमारे पास एल्डिहाइड बन जाता है। तो ये कौन सा फंक्शनल ग्रुप हो गया, एल्डिहाइड। और अगर हम एल्डिहाइड का फर्दर ऑक्सीडेशन करते हैं तो सेम कार्बन एटम का हमारे पास कीटोन बन जाता, सॉरी कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाता है, ठीक है ना। तो वन डिग्री अल्कोहल का जब हम ऑक्सीडेशन करते हैं तो हमारे पास पहले क्या बनता है, एल्डिहाइड, और एल्डिहाइड का फर्दर ऑक्सीडेशन करते हैं तो बनता है कार्बोक्सिलिक एसिड। ये सीक्वेंस ध्यान रखना। अगर हम टू डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं तो हमारे पास कीटोन बनता है, तो हमारे पास क्या बनता है, कीटोन का फॉर्मेशन होता है। ये सेकंड पॉइंट ध्यान रखना। अगर हम थ्री डिग्री अल्कोहल लेंगे तो थ्री डिग्री अल्कोहल का जनरली ऑक्सीडेशन हमारे पास नहीं होता। ये वाले तीन पॉइंट्स आपने क्या रखने हैं, ध्यान रखने हैं। अब उसके बाद देखो, अगर हम रिएक्शंस पढ़ें अल्कोहल्स की तो सबसे पहले आती है हमारे पास, ठीक है, ऑक्सीडेशन रिएक्शंस। ये अल्कोहल्स के हम क्या पढ़ेंगे, ऑक्सीडेशन रिएक्शंस। ये ऑक्सीडेशन में दो तरह के ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स होते हैं। देखो ऑक्सीडेशन का क्या मतलब होता है, addition of oxygen, addition of oxygen, या हम बोल सकते हैं removal of hydrogen, removal of hydrogen. अब दो तरह के ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स होते हैं, जो ऑक्सीडेशन करवाते हैं वो होते हैं हमारे पास ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स। अब जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक होते हैं माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और एक होते हैं हमारे पास स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ठीक है, एक होते हैं माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और एक होते हैं हमारे पास स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स कौन से होते हैं, जो वन डिग्री अल्कोहल को सिर्फ एल्डिहाइड तक ही ऑक्सीडाइज करते हैं। मतलब अगर हमारे पास कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वन डिग्री अल्कोहल को सिर्फ एल्डिहाइड तक ऑक्सीडाइज करे, उसको हम बोलेंगे क्या, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अगर वन डिग्री अल्कोहल को डायरेक्टली कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर दे तो उसको हम बोलेंगे S O A, strong oxidising agent. अब देखो जो टू डिग्री अल्कोहल होते हैं उनको कन्वर्ट कर देते हैं कीटोन में, चाहे माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो चाहे स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो, दोनों का सेम ही काम होता है। अगर हम बात करें थ्री डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीडेशन नहीं होता। अब अगर हमें ये पता चल जाए कौन से माइल्ड है और कौन से स्ट्रॉन्ग है, देखो माइल्ड की कैटेगरी में हमने तीन पढ़ने हैं। एक होता है हमारे पास पीसीसी, ये पीसीसी की फुल फॉर्म होती है पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, इसको हम बोलते हैं क्या, पीसीसी। ये एक आपने याद करना है C R O three in acetone, C R O three in acetone, और एक आपने याद रखना है क्या, कॉपर एट 573 केल्विन। ठीक है, उसके अलावा एक एम एन ओ टू को भी हम डिस्कस करेंगे।
एक एम एन ओ टू को भी डिस्कस करेंगे। ये दोनों स्पेशल है, ठीक है, ये दोनों स्पेशल है। क्या स्पेशल है ये भी बताऊंगा मैं आपको। ये बस यही इतने बहुत है हमारे लिए। और स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट में हमने ये याद करनी है, एक तो हमने याद करना है के एम एन ओ फोर, ठीक है, एसिडिक मीडियम में। वैसे के एम एन ओ फोर को हम एसिडिक, बेसिक या न्यूट्रल तीनों मीडियम्स में ले सकते हैं। एक होता है K two C R two O seven acidic medium में, है ना। जो K two C R two O seven होता है ये सिर्फ एसिडिक मीडियम में काम करता है। जो हमारे पास के एम एन ओ फोर होता है एसिडिक, बेसिक या न्यूट्रल किसी भी मीडियम के अंदर ले सकते हैं। तो ये वाले पॉइंट ध्यान रखना। तो ये हमारे पास क्या होते हैं, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स होते हैं। ये वाले क्या है हमारे पास, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हैं। चलो इतनी लिस्ट पता चल गई, तो हम क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। जैसे देखो मेरे पास एक अल्कोहल है वन डिग्री का, ये सबसे पहले क्या है मेरे पास एक वन डिग्री अल्कोहल है। अगर मैंने रिएक्शन करवाई इसकी पीसीसी के साथ, पीसीसी क्या है, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो इसको किस में कन्वर्ट कर देगा, एल्डिहाइड में। सिमिलरली मेरे पास एक टू डिग्री अल्कोहल है, अगर उसकी रिएक्शन मैंने करवाई पीसीसी के साथ तो उसको कन्वर्ट कर देगा हमारे पास कीटोन के अंदर। क्लियर है आपको ये वाला पॉइंट। तो देखो अगर थ्री डिग्री अल्कोहल हुआ, उसकी रिएक्शन पीसीसी के साथ करवाई तो कोई रिएक्शन हमारे पास नहीं होती। चाहे आप रिएक्शन करवा लो पीसीसी के साथ, एक पीडीसी भी होता है वो भी नोट कर लो, ये पीडीसी जिसको हम बोलते हैं पिरिडीनियम डाइक्रोमेट, पिरिडीनियम डाइक्रोमेट। ये बस इतनी सी लिस्ट है हमारे पास, ठीक है। PDC, PCC, C R O three, copper five seventy three kelvin और एम एन ओ टू, ये सभी क्या है हमारे पास माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हैं। तो यहाँ पे होगा क्या हमारे पास, जो पीसीसी का काम है सेम काम हमारे पास सी आर ओ थ्री, ये जो पीसीसी काम करता है सेम, ये सेम काम हमारे पास सी आर ओ थ्री करता है। बट फिर भी दोनों में से बेस्ट मेथड कौन सा है, अगर हमने एक अल्कोहल है उसको कन्वर्ट करना है एल्डिहाइड में, कार्बन एटम सेम है, देखो यहाँ पे भी एक आर एक कार्बन, यहाँ पे भी एक आर और एक कार्बन, तो यहाँ पे जो बेस्ट मेथड हम मानते हैं वो होता है बाय पीसीसी। जो बेस्ट मेथड हम मानते हैं वो होता है बाय पीसीसी, because PCC के द्वारा इस रिएक्शन की जो यील्ड होती है वो बेस्ट होती है, तो बेस्ट यील्ड मिलती है हमें, मतलब बहुत ही अच्छी क्वांटिटी में हमें प्रोडक्ट मिलता है। उसके बाद देखो अगर हम रिएक्शन करवाते हैं विद कॉपर at 573 kelvin. तो ये रिएक्शन स्पेशल होती है और आपके एग्जाम में पूछी भी जा चुकी है, HTET के अंदर पूछी जा चुकी है। तो इसके ऊपर आप स्टार मार्क कर लो, ठीक है, स्टार मार्क कर लो। तो इसमें होता क्या है, अगर हम 1 डिग्री अल्कोहल की रिएक्शन एक करवाएँ कॉपर 573 केल्विन के ऊपर, तो सेम कार्बन एटम का हमें एल्डिहाइड मिल जाता है, कोई इशू नहीं है, सेम रिएक्शन है। और अगर हम सेम रिएक्शन में 2 डिग्री अल्कोहल ले लें, सेम कंडीशन कॉपर 300 डिग्री सेल्सियस, देखो 300 सेल्सियस लिख दो, 573 केल्विन लिख दो, एक ही बात है। तो इसमें हमारे पास कीटोन एज फाइनल प्रोडक्ट मिल जाता है। बट अगर हम 3 डिग्री अल्कोहल का रिएक्शन करवाते हैं, ये स्पेशल है, ये यहाँ पे डिफरेंस है, यहाँ पे 3 डिग्री अल्कोहल का रिएक्शन हमारे पास हो जाता है, ये 3 डिग्री अल्कोहल का रिएक्शन हो जाता है। तो जब हम कॉपर 573 केल्विन पे करवाते हैं तो यहाँ पे डिहाइड्रेशन रिएक्शन हो जाता है, मतलब पानी निकल जाता है। कैसे निकलता है देखो, जो हमारे पास ये कार्बन है जिसके ऊपर OH लगा हुआ है, इसके साथ वाले कार्बन से हाइड्रोजन निकल जाता है, तो यहाँ से दोनों से क्या मिल जाता है हमें, पानी बाहर निकल जाता है। अब इस कार्बन का एक बॉन्ड फ्री हुआ, इस कार्बन का एक बॉन्ड फ्री हुआ, तो वैलेंसी पूरी करने के लिए आपस में डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेते हैं। तो इस रिएक्शन में जो फाइनल प्रोडक्ट मिलता है हमें वो एक एल्कीन होता है। क्या ये हमें क्या मिल गया, एल्कीन मिल गया। मतलब बाकी सब कुछ सेम है, पीसीसी में या सी आर ओ थ्री में नो रिएक्शन था, बट कॉपर 573 केल्विन पे एल्कीन का क्या हो जाता है हमारे पास फॉर्मेशन हो जाता है। तो ये वाले पॉइंट्स आपने ध्यान रखने हैं। उसके बाद देखो जो नेक्स्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है एम एन ओ टू, ठीक है। एम एन ओ टू एक काफ़ी सिलेक्टिव ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ये सिलेक्टिव ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, और ये किसको ऑक्सीडाइज करता है हमारे पास, बेंजाइलिक एंड अलाइलिक अल्कोहल्स को। किसको ऑक्सीडाइज करता है, बेंजाइलिक एंड अलाइलिक अल्कोहल्स को। अब ये बेंजाइलिक और अलाइलिक क्या होते हैं ये पार्ट हम समझते हैं। ये बेंजाइलिक क्या होते हैं और अलाइलिक क्या होते हैं। देखो अगर बेंजीन रिंग है, बेंजीन रिंग के जो नेक्स्ट वाला कार्बन होता है इसको हम बोलते हैं बेंजाइलिक कार्बन, इसको हम क्या बोलते हैं, बेंजाइलिक कार्बन। अब अगर बेंजाइलिक कार्बन होगा तो इस तरह के अल्कोहल को हम क्या बोल देंगे, इसके ऊपर जो OH लगा होगा इसको हम बोल देंगे बेंजाइलिक अल्कोहल, इसको हम क्या बोल देंगे, बेंजाइलिक अल्कोहल। उसका अलाइलिक क्या होता है, जैसे एक डबल बॉन्ड है, उसके बाद एक नेक्स्ट कार्बन आएगा, नेक्स्ट कार्बन के ऊपर जो OH लगा होगा इसको हम बोलेंगे अलाइलिक अल्कोहल, इसको हम क्या बोलेंगे, अलाइलिक अल्कोहल। तो जो एम एन ओ टू होता है एक सिलेक्टिव ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है जो सिर्फ बेंजाइलिक एंड अलाइलिक अल्कोहल को, ठीक है, ऑक्सीडाइज करता है। फॉर एग्जांपल जैसे ये मेरे पास क्या है, एक बेंजाइलिक अल्कोहल है।
तो जब इसकी रिएक्शन मैं एम एन ओ टू के साथ करवाऊंगा तो हमारे पास ये वाला अल्कोहल ऑक्सीडाइज हो जाएगा इसके अंदर, एल्डिहाइड के अंदर, बिकॉज वन डिग्री अल्कोहल है तो एल्डिहाइड के अंदर ऑक्सीडाइज हो जाएगा। अगर इस टाइप का अल्कोहल आ जाए तो ध्यान से देखो, डबल बॉन्ड नेक्स्ट कार्बन उसके ऊपर ए एच, ठीक है, तो ये बेंजाइलिक अल्कोहल है, तो ये ऑक्सीडाइज होके हमारे पास क्या दे देगा, ये ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट दे देगा। अगर इस तरह का अल्कोहल आ जाए और उसकी रिएक्शन करवाए हम एम एन ओ टू से, तो यहाँ पे कोई ऑक्सीडेशन नहीं होगा, बिकॉज एम एन ओ टू सिर्फ अलाइलिक और बेंजाइलिक अल्कोहल को क्या करता है, ऑक्सीडाइज करता है। अब देखो जैसे एक क्वेश्चन डिस्कस करें हम, मेरे पास कुछ इस तरह का रिएक्टेंट दिया है, अगर हम इसकी रिएक्शन करवाए पीसीसी के साथ और एक बार करवाई मैंने एम एन ओ टू के साथ, तो पीसीसी तो अल्कोहल्स को ऑक्सीडाइज कर देगा, ये टू डिग्री अल्कोहल है इसको कीटोन में कर देगा, ये वन डिग्री है इसको एल्डिहाइड में कर देगा, तो जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो कुछ इस टाइप का होगा, ठीक है ना। तो जो वन डिग्री था उसका एल्डिहाइड, टू डिग्री का कीटोन, बट जो एम एन ओ टू है वो स्पेशल है, वो सिर्फ बेंजीन के साथ, ये बेंजाइलिक कार्बन इसके ऊपर लगा ओ एच बेंजाइलिक अल्कोहल, तो ये सिर्फ बेंजाइलिक अल्कोहल का क्या कर पाएगा, ऑक्सीडेशन कर पाएगा, और बाकी वाला पार्ट एज इट इज़ रह जाएगा। तो ये होता है हमारे पास एक सिलेक्टिव ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जिसको हम बोलते हैं एम एन ओ टू। नेक्स्ट देखो हमारे पास ये एक और जो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, तो जो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स होते हैं उनमें हमारे पास आते हैं एक K M N O four and K two C R two O seven. तो इनका काम क्या है हमारे पास, इनका काम बेसिकली जो वन डिग्री अल्कोहल्स होते हैं, जो हमारे पास वन डिग्री अल्कोहल्स होते हैं, इनको डायरेक्टली, ठीक है, चाहे ये यूज़ कर लो चाहे ये यूज़ कर लो, तो डायरेक्टली वन टू थ्री फोर, ठीक है, फोर कार्बन एटम का क्या बन जाएगा हमारे पास, कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा। अगर टू डिग्री अल्कोहल होगा, सेम रिएजेंट्स यूज़ करेंगे तो इनका कीटोन बन जाएगा। अगर हमारे पास थ्री डिग्री अल्कोहल हुआ तो नॉर्मल कंडीशंस पे इनका ऑक्सीडेशन नहीं होता। हाँ, अगर डायरेक्ट, ड्रास्टिक कंडीशंस के ऊपर इनका ऑक्सीडेशन करना हो तो हो जाता है, बट नॉर्मल कंडीशंस के ऊपर ऑक्सीडेशन इनका नहीं होता। तो ये होता है हमारे पास कुछ strong oxidising agents. I hope आप लोग को ये वीडियो बेनिफिशियल होगा। ठीक है, अभी ये टॉपिक कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है, मैंने जस्ट आपको ऑक्सीडेशन रिएक्शंस का आइडिया दिया है।
और कुछ बेसिक टर्म्स को डिस्कस किया हमने, आईयूपीएसी को डिस्कस किया है और जो इम्पोर्टेंट टेस्ट थे उसको डिस्कस किया है। ठीक है, ये अल्कोहल्स का पार्ट वन था हमारे पास, अल्कोहल्स का पार्ट वन था। अब इसका पार्ट टू हमारा नेक्स्ट लेक्चर आएगा, ये उसके अंदर हम अल्कोहल्स वाला टॉपिक क्या कर देंगे, कंप्लीट कर देंगे। I hope आप लोग को ये वीडियो काफ़ी बेनिफिशियल रहा होगा। ठीक है, इसमें हमने कम टाइम के अंदर ये जो ज़्यादा कंटेंट है उसको सीखा है। बस आपने प्रॉपर नोट्स बनाने हैं और उनको टाइम टू टाइम क्या करना है, रिवाइज़ करना है। ठीक है, आप लोगों ने अपना जो फीडबैक है वो भी शेयर करना है कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। ठीक है, अगर आपको इस लेक्चर से कुछ बेनिफिट हुआ है तो डेफिनेटली आप इस वीडियो के नीचे क्या कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो, तो उससे हमें आइडिया हो जाता है कि जो हमारे वीडियोज़ हैं वो आपको कितने बेनिफिशियल हो रहे हैं। ये जो student H TET P G T chemistry section के लिए, केमिस्ट्री के सेक्शन के लिए टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं सिर्फ केमिस्ट्री पोर्शन की, तो वो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। कितने रुपीज़ में? फाइव हंड्रेड नहीं, बिल्कुल फाइव हंड्रेड में नहीं, ये बिल्कुल टू फिफ्टी रुपीज़ में। देखो टू फिफ्टी रुपीज़ बहुत ही नॉमिनल चार्ज होते हैं। ठीक है, ऐप का चार्ज ही होता है उसमें मैक्सिमम तो सौ, सौ पचास रुपये हमें बच जाते हैं। तो आप क्या कर सकते हो, प्ले स्टोर से chemistry A to Z app को डाउनलोड कर सकते हो। वहाँ पे आपको एक स्टोर का ऑप्शन आएगा, स्टोर में आपको सर्च करना है htet का बैच, वहाँ पे आपको टू फिफ्टी में जो htet की टेस्ट सीरीज़ है वो मिल जाएगी। I think इस लेक्चर में आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा होगा। और साथ में आपने क्या करना है, एन सी ई आर टी बुक को ज़रूर पढ़ना है। ठीक है, देखो अभी आप थोड़ा बहुत खुद रीड करोगे तो ज़्यादा बेनिफिट होगा। जो हमने लेक्चर पढ़ा है तो साथ साथ, ठीक है, पहले वीडियोस कवर कर लेना, उसके बाद एक दो बार N C E R T book को भी रीड कर सकते हो, थोड़ा बहुत टाइम निकाल। वैसे वीडियोस बहुत अच्छे हैं, ठीक है, वीडियोस इनफ होंगे आपकी प्रेपरेशन के लिए। हम क्वेश्चन भी साथ में क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। आप लोग अपना फीडबैक शेयर करना, तब हमें पता चलेगा कि हम और किस सेक्शन के अंदर इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। तो अल्कोहल्स का पार्ट वन था, नेक्स्ट लेक्चर में हम अल्कोहल्स को कंप्लीट कर देंगे। Thank you for watching this video.